कर्म का फल सबको मिलता है। बेटा बनकर, बेटी बनकर, दामाद बनकर और बहू बनकर कौन आता है जिसको दूसरों के साथ कर्मों का लेना देना होता है। लेना देना नहीं होगा तो नहीं आएगा। एक फौजी था, उसके माँ नहीं, बाप नहीं, शादी नहीं, बच्चे नहीं, भाई नहीं, बहन नहीं। अकेला ही कमा कमा के फौज में जमा करता जा रहा था। तो थोड़ा ही दिन में एक सेठ जी जो फौज में साल सप्लाई करते थे, माल सप्लाई करते थे, उनसे उनका परिचय हो गया और दोस्ती ही हो गई। सेठ जी ने कहा, जो तुम्हारे पास पैसा है वह उतने के उतने ही पड़ा है, तुम मुझे दे दो, मैं कारोबार में लगा दूँ लगा दूँ तो पैसे से पैसा बढ़ जाएगा, इसीलिए तुम दे दो। फौजी ने सेठ जी को पैसा दे दिया। सेठ जी ने कारोबार में लगा दिया। कारोबार कारोबार उनका चमक गया, खूब कमाई होने लगी, कारोबार बढ़ गया। थोड़ी ही दिन में लड़ाई लग गई। लड़ाई में फौजी घोड़ी पर चढ़कर लड़ने गया। घोड़ी इतनी ज़बरदस्त थी, जितने जोर से लगाम खींचे उतनी ही तेज भागे। खींचते खींचते उसके गला पर तक कट गया, लेकिन वह दौड़कर दुश्मन के गोले में जा गोली जाकर खड़ा हो गया। दुश्मनों ने वार किया, फौजी भी मर गया, घोड़ी भी मर गई। अब सेठ जी को मालूम हुआ कि फौजी मर गया तो सेठ जी बहुत खुश हुए कि उसका कोई वारिस तो नहीं है, अब यह पैसा देने किसको, अब मेरे पास पैसा भी हो गया, कारोबार भी चमक गया, लेने वाला भी नहीं रहा। तो सेठ जी बहुत खुश हुआ। तब तक कुछ ही दिन बाद सेठ जी के घर पे लड़का पैदा हो गया। अब सेठ जी और खुश भी खुश कि भगवान की बड़ी दया है, खूब पैसा ना हो, हो गया, कारोबार भी हो गया, लड़का भी हो गया, लेने वाला भी मर गया। सेठ जी बहुत खुश हुआ। वह लड़का होशियार था, पढ़ने में समझदार था। सेठ जी ने उसे पढ़ाया लिखाया। जब वह पढ़ लिख कर बड़ा हो गया तो सोचा कि अब यह कारोबार संभाल लेगा, चलो अब उसकी शादी कर दे। शादी करते ही घर में आ गई बहू रानी, दुल्हन आ गई। उसने सोचा कि चलो बच्चे की शादी हो गई, अब कारोबार संभालेगा। लेकिन कुछ ही दिन के बाद बच्चे की तबीयत खराब हो गई। अब सेठ जी डॉक्टर के पास, हकीम के पास, वैद्य के पास दौड़ रहे हैं। वैद्य जी जो दे रहे हैं, दवा खिला रहे हैं और दवा असर नहीं कर रही, बीमारी बढ़ती ही जा रही, पैसा बर्बाद हो रहा है और बीमारी बढ़ती ही जा रही है, रोग कट नहीं रहा, पैसा खूब लगा रहा है। अब अंत में डॉक्टर ने कहा दिया कि लाइफ लाइन हो इसका अब यह बच्चा दो दिन में मर जाएगा। डॉक्टर के जवाब देने से सेठ जी निराश होकर बच्चे को लेकर रोते हुए आ रहे थे। रास्ते में एक आदमी मिला, कहा, अरे सेठ जी, क्या हुआ, बहुत दुखी लग रहे हो। सेठ जी ने कहा, यह बच्चा जवान था, हमने सोचा बुढ़ापे में मदद करेगा, अब ये बीमार हो गया। शादी होते ही हमने इसके लिए खूब पैसा लगाया लगा दिया, जिसने जितना मांगा उतना ही दिया, लेकिन आज डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, अब यह बचेगा नहीं, असाध्य रोग हो गया, लाइलाज है। आदमी ने कहा, अरे सेठ जी, तुम क्यों दिल छोटे छोड़ रहे हो? मेरे पड़ोसी में वैद्य जी दवा देते हैं, दो आने की पुड़िया खाकर मुर्दा भी उठकर खड़े हो जाते हैं। जल्दी से तुम वैद्य जी की दवा ले जाओ। सेठ जी दौड़ कर गए, दो आने की पुड़ियों में लेके आया, पैसा भी दे दिया। आए, बच्चे को खिलाया, बच्चा पुड़िया खाते ही मर गया, बच्चा मर गया। अब सेठ जी रो पड़े, सेठानी भी रो रही है और घर में बहुरानी और पूरा गाँव भी रो रहा है। गाँव में शोर मच गया कि बहुरानी सेठ की कमर जवानी में टूट गई, सब लोग रो रहे हैं। तब तक एक महात्मा जी आ गए। उन्होंने कहा, भाई क्यों रोना धोना? लोग बोले, इस सेठ का एक ही जवान लड़का था, वह भी मर गया, इसीलिए सब लोग रो रहे हैं, सब दुखी हो रहे हैं। महात्मा बोले, सेठ जी रोना क्यों? सेठ महात्मा जिसका जवान बेटा मर जाए वह रोएगा नहीं तो क्या करेगा? महात्मा तो सेठ, हाँ कारोबार के लिए पैसा मिला था तो खुशी तो थी। महात्मा अरे उस दिन तो आपकी खुशी की ठिकाना ही नहीं था। सेठ किस दिन? महात्मा अरे जिस दिन फौजी मर गया, सोचे कि अब तो पैसा भी नहीं देना पड़ेगा, माल बहुत हो गया, कारोबार खूब चमक गया, अब देना भी नहीं पड़ेगा, बहुत खुश थे। सेठ हाँ महाराज, खुश तो था। महा महात्मा और उस दिन तो आपकी खुशी का ठिकाना ही नहीं था, पता नहीं कितनी मिठाइयाँ बट गई। सेठ किस दिन? महात्मा अरे जिस दिन लड़का पैदा हुआ था। सेठ महाराज लड़का पैदा होता है तो सब खुश होते हैं, मैं भी हो गया तो क्या बात। महात्मा उस दिन तो खुशी से आपके पैर आपके पैर जमीन पर नहीं पड़ते थे। सेठ किस दिन? परमात्मा महात्मा अरे जिस दिन बेटा ब्याहने जा रहे थे। सेठ महाराज बेटा ब्याहने जा ने जाता है तो हर आदमी खुश होता है, तो मैं भी खुश हो गया। महात्मा तो जब इतनी बार खुश हो गए तो जरा सी बात के लिए रो क्यों रहे हो? सेठ महाराज यह जरा सी बात है, जवान बेटा मर गया वह जरा सी बात है। महात्मा अरे सेठ जी वही फौजी पैसा लेने के लिए बेटा बनकर आ गया। पढ़ने में, लिखने में, खाने में, पहन।